नमस्कार किसान भाईयों आज हम आया हैं जुबेर गंज बजार में यह जुबेर गंज बजार लखनव और फजाबाद के रोड पर अजुध्या के रोड पर पड़ता है और यहां पर हर रवी वार कुछ संडे को बजार लगती है और इस बजार में कई जिला और कई भैंस और गाय आते हैं यहां बिखने के लिए और आज हम फिर आए हैं आपको दिखाएंगे भैंस के बारे में पूरी जानकारी देंगे कौन भैंस बच्चा दिया है क्या रेट है उसका कितना दू देने की क्वाल्टी है और गाय के बारे में भी पूरी जानकारी हम यहां पर ब्यवस्था बहुत ही अच्छी है और बहुत ही टाइट ब्यवस्था है क्योंकि बजार की जो मालिक हैं इनके इनका मतलब कहने का मतलब यह है कि किसी को कभी ठागा ना जाए किसी के साथ कोई बेमानी ना हो हमारी बजार में और बहुत ही ब्यवस्था सुचारू गंग से है और किसी के साथ कोई छलकपट नहीं कर सकता है कोई रेट लगा करके नहीं भाग सकता है खरीद लिया है तो उसको लेना पड़ेगा तो कहने का मतलू यह है कि पूरा बहुत ही गजब का यहां पर जो भी आदेश है बजार के माली का विरकुल पड़ा सासन है तो इ यहां पर आए चलिए हम दिखाते हैं आपको कुछ नमस्कार नमस्कार भीया कहां से आए आप बस्ती जिला से कितनी भैंस लाए हैं दो दो बैस लाए है तो थोड़ा इस भैंस के बार में बताईये बच्चा दिया है कि नहीं दिया अभी काविन है अच्छा कब तक साथ-áffmy दिन लेगी है आच्छा भैंस तो बढ़ियां है है को था भैंत में है तेहला में है पहला भीयां देख सकते हैं कि सान भैयों यह तेहला में से बहुत ही सुन्दर भैंस है भीया बस्ती से आए है लेकर हाए हैं दो फ्राम्स है दोनों बहुत ही व्यस्त भैंस बहुत ही सुंदर 7-8 दिन लेगी बच्छा करने में भैंस तो इस तरह से हैं बहुत ही बढ़ियां है जानते हैं क्या मांग रहें भिया पंचान बहे जाए कुछ प्रशन क्रेंगे बहुत ही और दूसरी बहुत ही बढ़ियां हाँ यह अच्छा बहुत ही बड़िया देख सकते हैं तब तक बच्चा करेगी मांगे पंदरा दिन लेगी को था बैंत में है दोहला है, अच्छा, बहुत ही बढ़िया, देखें किसम भईए, ये दोहला बेंट में भैंस है, बहुत ही बढ़िया भैंस है, भईया बसकी से लेकर आएं दो भैंस, दोनों भैंस बहुत ही गजब की है, अट देखें इसका, ये से रेट जमते हैं, क्या डिमांड है भी ये भैंस की, एक लाक दस जार, एक लाक दस जार, ज्यादा है कुछ, ज्यादा है कुछ, कम हो जाएगा, कितने तक छोड़ देंगे, छोड़ देंगे दस जार, दस जार तक छोड़ देंगे, मतलब एक लाक रुपया लेंगे, चल हैं बहुत ही सुन्दर है कि अधिक सकते हैं आप लोग बहुत बिप्वारी हुआ है जादा नमस्कार कहां से आया है बलिया से एक पूरा बेड़ी बलिया का है सारे लोग बलिया से हो अच्छा करेगी दस दिन में करेगी अच्छा कितना मांग रहे हूं एक पच्पन बढ़िया बैस है लेकिन अभी कच्ची है आडर आया नहीं है बढ़िया नहीं तो मिल जाता साइद कुछ कम कर दोगे नहीं तभी कुछ तो चलिए आडर तयार नहीं हो भैंस तो बहुत अच्छी है नहीं तो मिलता जरूर आप जो कर रहे हैं अबी पूरा बूध ही नहीं है ना रहा है देख सकते हैं किसान बहियं लेकिन भैंस बहुत बढ़ियां है तो इस तरह से जितने भैंस आई हैं अज मंडी में सारी भाइश बहुत ही जुंदर है, कम रेट की और ज्यादा 수 गौरा की भाइश ही है। कुछ भैंसू के बारे में आपको बताएंगे, दिखाएंगे, रेट भी बताएंगे, और बच्चा कॉन दिया है, इसके के बारे में बताएंगे, कितना दूस देने की क्वालिटी है, सारी जानकारी आपो हम देंगे आप लोग हमारी वीडियो में बने रही हैं, देखते रहीएगा, हम अर बजार को यहा पर आते हैं और गाय के बारे में पूरी जानकारी देते हैं हमारे चैनल को जो लोग सब्सक्राइब नहीं किया है किर पे हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे बगल में बेल आइकन दबा लीजे ताकि हमारी वीडियो जैसे आए उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके और गाय भैस के बारे में आप पूरी जानकारी ले सकते हैं तो हम तो बस्ती जला से एक भैस लेकर आएं ब्यापारी है कि किसान हैं अरे गजब क्या बात है कितना मांग रहे हैं भैस का पचासी जारत पचासी बच्चा कब करेगी यह पंदरा तारिक पंदरा तारिक को यह निकि 20 दिन भी लग भग लेगी काभी कच्छी है भैस साब की होडा और रुक्या आना था कुछ कम भी कर देंगे कुछ कम करेंगे कितना कम कर दो गे आप उस्पाद के बच्चा करेगी परिशे बोलो तक क्रियाना घुमे महें खूद है डबाली मिंडी यह वहां सियाँ वहां देखिए कहां से आए आप बस्ती जिला से अच्छा अभी हम उधर बीडियो बना रहे थे सारे लोग बलिया के थे यहां बस्ती के हैं बहुत बढ़िया भैस को था है तब तक बच्चा करेगी 20 दिन लेगी अच्छा ताफी कितना मांग रहे हैं यहां पर एक भैस है बहुत ही बढ़िया बहुत बढ़िया और देख सकते हैं आटर बहुत बढ़िया है कब तक बच्चा करेगी थोड़ा इस दिवारे में जानकारी करते हैं तो वह प्रक्शोषण जाध मनग रहे हैं लेने हो यह लेने वाला इकram करोगी बढ़ंगे तो चार पांच हजार रुपया कम हो जाएगा अच्छा आ जाओ देखे